आज हम शेयर करेंगे कानपुर की एक बहुत ही फेमस रेसिपी moong wadi curry. ये बहुत ही टेस्टी होता है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। चलिए इसे बनाना देखते हैं। तो यहाँ पे हम ले लेंगे एक कप moong wadi. ये देखिए, ये इस तरीके का दिखता है और ये सुपरमार्केट में इजीली अवेलेबल होता है, तो आप वहाँ से इसे बाय कर सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है। चलिए सारा प्रोसेस हम इस वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले हमने पैन में थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डाल दिया है। अब इसमें हम moong wadi को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। अगर घर में कोई वेजिटेबल्स नहीं है तो आप ये जो रेसिपी है इसको बना सकते हैं और ये बहुत ही हेल्दी होता है। ये फ्राई करने वाला प्रोसेस जो है वो ऑप्शनल है। अगर आप इसे फ्राई नहीं करना चाहते हैं तो आप इसे बिना फ्राई करिए बनाइए, तब भी आपका ये उतना ही टेस्टी बनेगा। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए, इस लेवल तक आपको इसे फ्राई करना है। अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, टमाटर की प्योरे बना लेंगे। तो इसमें हमने एक मिर्ची लिया है और एक बारीक कटा हुआ हम टमाटर ले लेंगे। इसमें थोड़ा सा हम डाल देंगे लहसुन और फिर इसका हम प्योरे बना लेंगे। अब इसे एक बाउल में रिप्लेस कर लेंगे। यहाँ पे कढ़ाई में हमने डाल दिया थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। ऑयल गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा, एक चम्मच के करीब डाल देंगे हींग। इसे थोड़ी देर भूनेंगे। उसके बाद इसमें हम टमाटर की प्यूरे डाल देंगे। बहुत ही यम्मी रेसिपी होने वाली है, आप लोग इसे एक बार ज़रूर बनाइएगा। तो इसमें हम प्यूरे डाल देंगे और इसे स्लो फ्लेम पे हम थोड़ी देर कुक करेंगे। आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को LIKE ज़रूर करिएगा। यहाँ पे डाला है हमने आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला और एक छोटा चम्मच डाला है हमने काश्मीरी लाल मिर्च। इन सबको प्रॉपर मिक्स करके एक मिनट तक इसे कुक करेंगे। एक चम्मच डाल देंगे धनिया पाउडर। आप चाहें तो सारे मसालों के साथ ही धनिया पाउडर डाल दीजिएगा। इसमें से काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम क्या करेंगे, हमने जो moong wadi फ्राई किया था उसको डाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे ताकि मसाले जो हैं वो moong wadi में अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब हो जाए।
बहुत ही इजी रेसिपी है, आप इसे कभी भी बना करके खा सकते हैं। तो सब मिक्स हो चुका है। अब इसे हम दो मिनट के लिए ढक देंगे। दो मिनट बाद इसे हमने ओपन किया है। देखिए सारी चीज़ें जो हैं वो अच्छी तरीके से कुक हो गई हैं और इसमें से खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अब हम क्या करेंगे, एक कप पानी डालेंगे इसमें और मिक्स करेंगे। अगर आपको इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी और चाहिए, पतली चाहिए तो आप इसमें और पानी ऐड करिए, वरना आप इसे थिक भी रख सकते हैं। तो सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं। इसमें हम आधा कप और पानी डालेंगे, तो टोटल डेढ़ कप के करीब पानी डाला है। और स्वादानुसार आपको नमक डाल देना है और इसे हम मिक्स करके गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और इसे पाँच मिनट के लिए ढक देंगे। पाँच मिनट बाद इसे ओपन किया है हमने। देखिए इसमें अच्छी तरीके से एक बॉयल आ गया है। अब इसमें हम हरी धनिया डाल देंगे। इसे थोड़ा सा मिक्स करेंगे। अगर लगता है कि ये बहुत पतला है तो आपको इसे थोड़ी देर और पकाना है, वरना आप इस लेवल पे भी इसे सर्व कर सकते हैं। तो मैं इसे एक दो मिनट तक और पकाऊंगी। तो देखिए यहाँ पे सारी चीज़ें जो हैं वो अच्छी तरीके से कुक हो गई हैं और ये अब सर्व करने के लिए तैयार है। ये देखिए moong wadi की करी जो है वो बन करके तैयार हो गई है। I hope आप लोग को ये रेसिपी पसंद आया। पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।